हलो फ्रेंड्स वैलकम बैक टू माई चैनल पमी ब्यूटी वर्ड तो आज का हमारा टोपिक है कि हम अपने हेर्स में कैसे रूट टचप कर सकते हैं है रूट चप का मतलब है अपने ग्रे हेर्स को नहीं है कि जिससे की आपके ग्रे जदा दिखाई ना Bowl सबसे पहले मैं आपको प्रेये श्यो कर रही हूं कि मेरे कितने ग्रЕये हेर्स हैं तो उसके लिए सबसे सबसे पहले हमने क्लाइंट को cutting sheet wear करवा देनी है ताकि जो hair color है उनके कपड़ों पर ना लगे तो इसलिए हमने cutting sheet wear करवा दी है hair color कर रही है मेरी student जिसका नाम है नीतू तो उसने ही बोला चलो मैं कर देती हूं मैंने सोचा चलो video बना लेती हैं तो इसके लिए हमने आपके लि प्रोपर वोश होने चाहिए अगर वोश एक दो दिन पहले के हैं और नहीं होई तब भी चल जाएगा क्योंकि उससे भी हमारी स्किन में protective layer त्यार हो जाती है जिसे कि हमें color itching नहीं करता जो हम color कर रहे हैं वह लोरियल का है जो कि एक ammonia based color है जो जितने भी ammonia based color होते हैं वह permanent color होते हैं पर roots का touch up करवाने के जो 15-20 दिन बाद जा हमारे नए बाल होते हैं उसमें color नहीं होते क्योंकि यह उपर से ही hair color में color करता है तो सबसे देखिए लोरियल की हमने five number ट्यूप ली है जिसकी mixing ratio रहेगी one is to one and point half यानि कि one is to one होती तो दोनों की mixing ratio बराबर रहती पर इस में जो mixing ratio हमेशा ट्यूप पर लिखी होती है तो आप हमेशा पढ़ लें कि कितनी mixing ratio है तो इसकी mixing ratio थी कि जितनी ट्यूप है उससे डेड़ गुना आपने ड्वैल पर लेना है और अच्छे से ट्यूप में से जितना भी color आपको required है client के hairs के according निकाल लें एकदम से बहुत सा करना है 20 वोल्यूम का ड्वैल पर जब भी आप root touch-up करो तो आपने 20 वोल्यूम का ही यूज करना है कभी भी 30 या 40 वोल्यूम का यूज नहीं करना क्योंकि 30 और 40 वोल्यूम से आपकी skin burn हो सकती है और वयर root touch-up के लिए नहीं होता वह highlighting या pre-lightning के लिए ही होता है तो डेड़ गुना ड्वैल पर लेना है बोटल को अच्छे से शेक कर लेना है यूज करने से पहले फिर color को अच्छे से mix करना है क्योंकि आपकी mixing बहुत ज्यादा matter करती है तो आप फिर अच्छे से color को mix करें mix करने के बाद आपने sectioning करनी है जो कि हमने पहले ही आपको show कर दिय कि इस तरह से sectioning की गई है तो अच्छे से बालों में color को करने से पहले आपने दियान देना है कि अगर आप full hairs का root touch up कर रहे हो तो आप starting से ही color लगाना शुरू करें यानि front से color लगाना शुरू करें अगर आप back से color लगाना शुरू करोगे तो front से तक आते आते आपके color की intensity क कम हो जाएगी तो ऐसे में front के hair पर अच्छे से color नहीं आएगा तो हमेशा color का काम आप front के ही hair से ही start करो ताकि अगर नीचे के hairs में intensity कम हो भी जाए तो उपर के hairs जो हमारे visible होते हैं वह proper तरीके से अच्छे से cover हो जाएं हमने थोड़ा सा coconut oil लेकि eyebrows पर और hairs पर लगा लिया है ताकि जो यहां के hairs हैं उन पर कोई भी side effect ना हो सबसे पहले हमने hairs का एक section लिया है उसके perimeter को cover किया है perimeter का मतलब होता है उसके 4 तरफ के hairs उनको brush से अच्छे से color लगाना है color को emulsify करना है और पहले color को रखना है फिर emulsify करना है brush से ताकि proper application हो अच्छे से cover हो जाए perimeter को cover करना बहुत ज़्यादा जुरूरी है क्योंकि यह यह hair होते हैं जो सबसे ज़्यादा visible होते हैं तो ऐसे में सबसे पहले हम perimeter cover करेंगे उसके बाद section लेंगे चोटे-चोटे section लेने हैं ताकि proper hair cover हो जाए और color लगाएंगे brush से emulsify करेंगे और फिर उसे कान के पीछे लगा देंगे अगर आपके client के कानों पर hair लग रहा हो तो color लग रहा हो तो आप ऐसे में उनको foil wrap पहना सकते हैं या फिर ear cap भी लगा सकते हैं तो इस चीज़ का भी आप ध्यान रखें अगर color कानों पर ना लग रहा हो तो ऐसे ही आप आप उसे कर दें, देखिए किस तरीके से प्रेप्लिकेशन हो रही है, जितने भी बेबी हेर्स हैं, वो भी आपने जरूर कवर करने हैं, क्योंकि फिर वो छोटे-छोटे हेर कलर जो हते हैं, वो अच्छे नहीं लगते, यदि रूटच अब करना है, तो लाइट कलर की ट्यू कलर की साइड जा सकूं, गोरे रंग वालों पर रूटच अब 5 या 6 नंबर का अच्छा होता है, मीडियम रंग वालों के लिए 5 नंबर का, सामले रंग वालों के लिए 3 और 4 नंबर का रूटच अब ठीक रहता है, और कई बार ऐसा होता है कि क्लाइट के हेर्स जरूर से ज नहीं लगना चाहिए कलर का टाइम पूरे बालों में रूट चप होने के बाद ही स्टार्ट होता है कलर टपकना नहीं चाहिए mixing ratio company के according to पर लिखा हुआ होगा किसी भी chemical को का treatment पहले hair wash करना जरूरी है in your salon अगर घर से करके आए तो वह अच्छे से बिल्कुल proper wash होना चाहिए जब आपके hairs में पूरा color हो जाता है तो 45 मिनट तक wash करना है जब आप wash करने जाओगे तो थोड़ा सा पाने डालें और color को बहुत अच्छे तरीके से emulsify करें color patch के रूप में नहीं दिखाई देगा आपके hairs में skin में कहीं भी color ऐसा नहीं लगेगा क्योंकि color cut the color अगर आप proper emulsify करोगे तो आपका वहाँ पर कोई भी stain नहीं पड़ेगा अगर कोई stain पड़ भी जाता है तो आप stain remover use कर सकते हैं permanent color जिस color में ammonia होता है वैं permanent color होता है कई बारे कपते बाद या 10 दिन बाद client आता है और बोलता है आपने बोला था यकर permanent color है ऐसे में ध्यान से चेक करें कि client कहां से बाल gray हुए है उनके बाल 10 दिन में जो regrowth हुई है वही बाल ही hair gray दिखाई देते हैं customer को बोलो आपकी new growth पर ही white hair color क्यों है क्योंकि हमने root के उपर काम किया है root के अंदर हमने काम नहीं किया तो white hair जो आएंगे वो white ही रहेंगे तो उन्हें बोलो कि आप फिर से root अप्चप करवाएं ammonia color उन्हें नहीं लगाना चाहिए जिनकी scalp sensitive scalp में 10 volume cut well पर use होगा scalp test भी आप कर सकते हैं कई बार client के hairs जो होते हैं hair का steam अलग तरीके से होता है जैसे वो side mark निकालती हैं तो आप side mark निकालकर ही root touch up start करें क्योंकि उनको उसकी आदत होती है और उन्हें वही area जादा बिलकुल cover चाहिए तो आप hair steam के ही साब से भी hair color कर सकते हो इसमें आप जब भी color करते हो उसके बाद आप इसके ज़्यादा time तक stay करने के लिए color protection shampoo ही use करोगे तभी आपका color ज़्यादा दिन तक stay करेगा अगर आपको इससे itching हो रही हो तो आप इसे तुरंद wash कर दें थोड़ी बहुती itching तो इससे होती है पर ज़्यादा itching हो तो आप इसे wash कर दें अगर scalp test भी करा सकते हो एक बार थोड़ा सा color लगा कर देके अगर 24 घंटे के बाद आपके scalp में कोई problem ना हो तो भी आप इस color क करवा सकते हो इस color से आपके hairs one month से लेके one and half month तक काफियत तक cover रहते हैं पर यह भी आपके hair के wash पर depend होता है अगर आप ज़्यादा hair wash करते हो या फिर color करवाने के बाद oiling कर लेते हो अच्छे तरीके से या फिर hair spa ले लेते हो तो आपके root touch up का उस पर बहुत ज्यादा effect पाएगा तो ऐसे में आप पहले ही hair spa ले ले लें उसके बाद ही root touch up करवाएं जिस तरीके से हमने first side किया था उसी तरीके से हमने second side भी hair को अच्छे से root touch up कर लेना है उसके बाद फिर हमने किया था hair wash जिसकी की clip मैं नहीं बना पाई क्योंकि इतना time नहीं था मेरे पास client आ गए थे उसके बाद तो फटा फट मैंने इसे wash करवा लिया था तो इसकी clip ना बना पाए थे हम तो देखिए hair color करने के बाद मेरे काफी अत्तक hair cover हो गए है तो यह है इसका final result अगर आपको वीडियो useful लगी हो तो please like, share, comment on my channel and subscribe also अगर आपको true touch up के बारे में औ जानकारी चाहिए तो please आप मुझे comment करके पूछ सकते हूँ and subscribe also my channel thanks for watching my dear friends